State Bank of India में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं ATM cum Debit card से Cash निकालना। ये ATM है, इसमें यहाँ पर एक स्लॉट होता है। जब इसके पास में लाइट चालू हो तब आप यहाँ पर कार्ड को इस तरह से सीधा रख करके इस स्लॉट के अंदर डालें। चूँकि अब SBI के सभी एटीएम्स में डिप कार्ड फीचर इंस्टॉल्ड है, इसलिए ये जो कार्ड है वो पूरी तरह से अंदर नहीं जाएगा। आप इसे अंदर डाल करके और फिर बाहर निकाल करके अपने पास रख लें। अगर टच स्क्रीन हो तो जहां पर बैंकिंग लिखा है वहां उंगली से टच कर दें और अगर बटन्स हों तो बैंकिंग के सामने वाले बटन को प्रेस कर दें। इसके बाद जो लैंग्वेज चाहिए वो चुन लें। अब यहाँ पर आपको कीपैड की मदद से 10 से 99 के बीच के कोई दो अंक यहाँ पर टाइप करना है। जो अंक आपने टाइप किए हैं वो अगर आपको दिख जाएं तो यस चुन लें। अब यहाँ पर कीपैड की मदद से पिन टाइप कर दें। ये पिन आपको इस तरह से यहाँ पर दिखेगा और अगर इसको टाइप करने में कोई गलती हो गई हो तो यहाँ कीपैड पर आपको एक क्लियर का बटन मिलेगा। उसकी मदद से उसको क्लियर करके आप फिर से टाइप कर सकते हैं। और अगर आप इस पूरे ट्रांजैक्शन को कैंसिल करना चाहते हैं तो यहीं कीपैड पर एक कैंसिल का बटन होता है, उसकी मदद से ट्रांजैक्शन को कैंसिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर अलग-अलग ट्रांजैक्शन में से Cash Withdrawal चुन लें। कौन से अकाउंट में से आप पैसा निकालना चाहते हैं वो चुन लें। हमने चुना सेविंग अकाउंट। कीपैड की सहायता से जितनी राशि आप निकालना चाहते हैं वो यहाँ पर टाइप कर दें। वो राशि यहाँ पर दिख जाने पर यस चुन लें। मैसेज आ गया, आपका ट्रांजैक्शन जो है वो प्रोसेस में है। अब यहाँ मैसेज आ गया है प्लीज़ कलेक्ट Cash, और यहाँ इस स्लॉट में आप देख सकते हैं कि ये Cash बाहर आ गया है। ध्यान रखें, मशीन से जैसे ही नोट निकलें उन्हें अपने पास रख लें, क्योंकि एक बार नोट निकलने पर मशीन उन्हें वापस नहीं लेती है और यदि आप भूल गए तो कोई और व्यक्ति उन्हें उठाकर ले जा सकता है। मशीन में एक और स्लॉट होता है जिससे कि ट्रांजैक्शन स्लिप बाहर आती है। इस पर ट्रांजैक्शन की पूरी डिटेल होती है। आप खास ध्यान रखें, इस स्लिप को ऐसे ही न छोड़ें क्योंकि इस पर आपके अकाउंट का बैलेंस होता है, इसलिए इसे संभाल कर रखें। और यदि आपने अपना मोबाइल नंबर बैंक में रजिस्टर नहीं करवा रखा है तो रजिस्टर करवा लें, जिससे एसएमएस के ज़रिए आपको अपडेटेड बैलेंस पता चल जाएगा और ट्रांजैक्शन रिसीट प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।